हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। तो आज 2 सितंबर हो गया और अब आपकी जो परीक्षाएँ हैं वो क्रमशः निकट आती चली जा रही हैं। देखिए, आप लोग बिल्कुल वक्त मत लगाइए, ये मत सोचिए कि जब नोटिफिकेशन आ जाएगा या फिर कोई एक मुहूर्त देखकर आप पढ़ाई को स्टार्ट करेंगे। जो भी वक्त आप दे सकते हैं प्रतिदिन, वो वक्त आप देते रहिए। मैं बार बार आप लोगों से ही कहता हूँ कि अगर आपके सपने बड़े हैं तो फिर जान लड़ा दो या फिर छोड़ो जाने दो। बात करते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के बारे में। तो विज्ञापन संख्या इक्यावन के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन की जो प्रक्रिया है वो पूरी हो चुकी है और इस बार अगर आप देखेंगे तो प्रति सीट पर जो छात्रों का अनुपात है, रेशियो है, वो पिछली बार की अपेक्षा काफ़ी कम है, यानी कि इस बार आवेदन जो है वो कम आए हैं। तो आवेदन कम आए हैं मतलब इस बार आपको संघर्ष कम करना पड़ेगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि संघर्ष नहीं करना पड़ेगा। असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के लिए आपको बाकायदा जीएस का भी नोट्स बनाना होता है और इसके अलावा आपको जो है अपना विषय भी अच्छे से तैयार करना होता है। तो कुल मिला के नौ सौ इक्यासी पदों पर भर्ती होनी है। इसके लिए विज्ञापन जो जारी किया गया था, विज्ञापन संख्या इक्यावन, उस पर ऑनलाइन आवेदन की जो तिथि थी वो बढ़ाई गई थी और फाइनली कुल मिला के देखा जाए तो नब्बे हज़ार एक सौ उनसठ अभ्यर्थियों ने आवेदन किए हुए हैं। तो एक पद पर बानवे अभ्यर्थी जो है यहाँ पर हैं, मतलब जो कंपटीशन होगा वो एक पद पर बानवे अभ्यर्थी हैं, तो ये भी कम नहीं है। तो नौ सौ इक्यासी पदों पर ऑनलाइन आवेदन की जो प्रक्रिया थी, इस पर रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट उनतीस अगस्त थी। ऑनलाइन आवेदन पूरा करने की जो पूरी लास्ट डेट थी वो इकतीस अगस्त थी। तो अब ये जो समय थी, जो ये जो समय सीमा था, ये पूरा हो चुका है और अंतिम रूप से कुल मिला के अगर देखा जाए तो नब्बे हज़ार एक सौ उनसठ अभ्यर्थियों ने अपने आवेदन को कंप्लीट किया है। तो इस प्रकार से अगर आप देखेंगे तो बहुत बड़ी संख्या में अभ्यर्थियों ने आवेदन किए हैं, लेकिन पिछली बार की अपेक्षा आपका जो कंपटीशन है ये काफ़ी कम रहने वाला है। तो ये एक बड़ी ही अच्छी बात है आप लोगों के लिए। तैयारी अगर आप करना चाहते हो तो करंट अफेयर प्रतिदिन पढ़िए और स्टडी जी के लिए नोट्स बनाइए और आपका जो विषय है उसको भी आप फोकस में रखिए और उस पर भी नोट्स अच्छे से तैयार कीजिए। और देखिए, बात करते हैं हम यहाँ पर टीजीटी पीजीटी परीक्षा के बारे में। इसके अलावा जो अन्य प्रतियोगी परीक्षाएँ होने वाली हैं, तो बेसिकली अगर देखा जाए तो तैयारियाँ हर लेवल से हो रही हैं और बार-बार आपको सूचनाएँ भी मिल रही होंगी। टीजीटी पीजीटी के बारे में भी कई बार मैंने भी आप लोगों को बताया था, जैसे कि सूचना मिली थी, लेकिन यहाँ पर जो आयोग की प्रक्रिया है बड़ी लचर सी दिखाई दे रही है। तो एक और सरकार ये जोर भर रही है कि सभी प्रक्रियाओं को, सभी भर्तियों को तेज़ी से पूरा किया जाए। वहीं पर माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड न जाने क्या कर रहा है। अभी तक इनके जो सदस्यों की संख्या है, जिसके लिए ऑनलाइन आवेदन ये ले चुके हैं, अभी तक एक भी सदस्य की नियुक्ति नहीं हुई है और जब तक सदस्यों की ये नियुक्ति पूरी नहीं होती है, ना तो ये कोई परीक्षा करवा पाएँगे, यानी कि ना तो टीजीटी पीजीटी की परीक्षा करवा पाएँगे और ना ही कोई इंटरव्यू। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 2013 में एक वैकेंसी आई थी प्रधानाचार्यों के लिए, उस पर बहुत सारी विधिक अड़चनें थी जो कि अब दूर हो चुकी हैं। लेकिन अब जो सबसे बड़ी अड़चन है वो ये है कि आयोग के पास सदस्य ही नहीं है और ऐसा भी नहीं कि सदस्यों के लिए अभी प्रक्रिया शुरू की जा रही है। सदस्यों के लिए जो प्रक्रिया है वो शुरू हो चुकी है, इस पर आवेदन भी लिए जा चुके हैं, लेकिन अभी तक अंतिम रूप से सदस्यों की नियुक्ति नहीं हो पाई है। तो चयन बोर्ड में सदस्यों के 10 पदों के लिए 15 मई तक आवेदन लिए गए थे। इनमें दो पद शिक्षा विभाग में अपर शिक्षा निदेशक स्तर के अधिकारी के हैं, जिसके लिए आधा दर्जन अफसरों ने भी फॉर्म नहीं भरे। शेष जो आठ पद हैं उस पर सबसे अधिक मारामारी हुई, लगभग साढ़े आठ सौ आवेदन आए हैं। तो सूत्रों के अनुसार इतनी बड़ी संख्या में आवेदन मिलने के कारण ही सदस्यों की चयन प्रक्रिया जो है वो पूरी नहीं हो पा रही है। तो ये सारी चीज़ें हैं और जब तक जो है सदस्य पूरे नहीं हो जाते हैं तब तक जो है प्रक्रिया T D G P T के एग्ज़ाम वाली और जो इंटरव्यू वाली प्रक्रिया है प्रधानाचार्यों वाली, वो आगे नहीं बढ़ पाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि UPSSSC की ओर से तीन नई भर्तियों के आने की भी संभावना है। मतलब तीन नई भर्तियाँ जुड़ी हुई हैं जिसकी संभावना बन रही है कि आने वाले समय में आपको तीन नई वैकेंसीज देखने को मिलेंगी। एक वैकेंसी के बारे में मैंने आपको दो दिन पहले सूचित किया था कि परिवहन विभाग के प्रवर्तन दल में 500 सिपाहियों की भर्ती के बारे में विज्ञापन शीघ्र ही जारी किया जा सकता है, लेकिन मुझे लगता है कि ये जो विज्ञापन होगा ये पीईटी 2022 की परीक्षा के बाद ही जारी होगा, जब रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद। इसके अलावा कुछ और भी पद हैं जिस पर जो है UPSSSC आने वाले समय में विज्ञापन जारी कर सकता है। तो एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट के 3500 पद हैं और ऑडिटर के भी पद हैं। तो ये तीन पद हैं और इन तीनों पदों को मिला दिया जाए तो लगभग सात हज़ार पदों का नया अधियाचन UPSSSC को मिला है और UPSSSC शीघ्र ही इस पर जो है भर्ती प्रक्रिया को आगे बढ़ाने की तैयारी कर रहा है। वैसे उम्मीद की जा रही है कि ये जो नए विज्ञापन या नए अधियाचन मिले हैं UPSSSC को, इस पर जो विज्ञापन जारी होगा वो पीईटी परीक्षा 2022 के बाद ही जारी होगा। तो अगर आपको ये भर्तियाँ आकर्षक लग रही हैं, आप जाना चाहते हैं इन फील्ड में, तो अपनी तैयारी अच्छे से रखिए ताकि पीईटी का जो स्कोर है वो इतना रह सके कि कट ऑफ में आप पीछे न छूट जाएं।
यूपी बोर्ड की परीक्षा में दसवीं और बारहवीं में कुल अट्ठावन दशमलव सात लाख अभ्यर्थी होंगे शामिल। हाई स्कूल में इकतीस लाख अट्ठाईस हज़ार और इंटर में सत्ताईस लाख पचास हज़ार पंजीकरण आए हैं। तो अब की बार कुल लगभग पौने सात लाख से अधिक अभ्यर्थी जो हैं वो बढ़े हैं पिछले वर्ष की तुलना में। तो ये आंकड़े जो हैं ये यूपी बोर्ड के लिए राहत देने वाले हैं, क्योंकि पिछले बीते पाँच वर्षों से परीक्षार्थियों की संख्या लगातार कम हो रही थी। अब की बीते वर्ष की तुलना में लगभग सात लाख अभ्यर्थियों की जो संख्या है वो बढ़ी है। बोर्ड की ओर से दसवीं और बारहवीं के परीक्षार्थियों के लिए बोर्ड परीक्षा फॉर्म भरने के लिए 16 अगस्त तक डेट निर्धारित थी। बाद में सौ रुपये विलंब शुल्क के साथ ये तिथि 25 अगस्त तक कर दी गई थी। प्रधानाचार्यों को स्वीकृत पंजीकृत जो अभ्यर्थी हैं उनकी अंतिम सूची 30 अगस्त तक जिला विद्यालय निरीक्षक के माध्यम से क्षेत्रीय कार्यालय को भेजनी थी। तो हाई स्कूल में कुल इकतीस लाख अट्ठाईस हज़ार तीन सौ अट्ठारह और इंटर में कुल सत्ताईस लाख पचास हज़ार एक सौ तीस परीक्षार्थियों ने अपना पंजीकरण करवाया है। और इलाहाबाद विश्वविद्यालय में इस बार जो लोग प्रवेश ले रहे हैं उनके लिए एक खबर है। खबर ये है कि इस बार इलाहाबाद विश्वविद्यालय ने अपनी फ़ीसें बढ़ा दी हैं। लगभग चार गुना तक की फ़ीसें बढ़ाई गई हैं, जिसके लिए बहुत बड़ी संख्या में अभ्यर्थी जो थे वो लंबे समय से प्रदर्शन भी कर रहे थे, लेकिन अंततः ये बात तय हो गई है कि जो फीस वृद्धि की गई है वो वापस नहीं हुई है और ना ही वापस ली जाएगी। और बस कुछ दिनों के बाद ये सारी जो नई फीस बढ़ाई गई है इस पर जैसे ही संस्तुति मिल जाती है फिर एडमिशन की प्रक्रिया भी स्टार्ट कर दी जाएगी। तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय में सत्र दो हज़ार बाईस तेईस में फीस वृद्धि पर कार्य परिषद की अंतिम मुहर लगने के बाद अब इसका नोटिफिकेशन जारी होना शेष रह गया है। नोटिफिकेशन जारी होते ही नई शुल्क दरों के आधार पर पीजी में जो प्रवेश की प्रक्रिया है वो स्टार्ट हो जाएगी। नोटिफिकेशन अगले सप्ताह जारी हो सकता है। नोटिफिकेशन के इस बार नई शुल्क दरों के आधार पर जो जारी होगा तो उसी के आधार पर जो एडमिशन भी लिए जाएंगे। पीजी के साथ LLB, LLM, BEd, MEd, MBA और MBA RD, institute of professional studies वगैरह जितने भी पाठ्यक्रम हैं सभी की, की जो फीसें हैं वो बढ़ा दी गई है। और देखिए फ्रेंड्स, एक चैनल है आप लोगों के लिए बी विनर। ये चैनल आप लोगों के मोटिवेशन के लिए यहाँ पर मैंने बनाया है और इस पर लगभग 12 वीडियो मैंने अब तक अपलोड भी किए हैं। We winner पर वो कहानियाँ आपको बताई जाती हैं जो आपके जुनून को निश्चित रूप से ज़िंदा रखेंगी और आगे बढ़ने के लिए आपको मोटिवेट करेंगी। कुछ कहानियाँ ऐसी हैं जिसको सुनकर निश्चित रूप से आप कुछ न कुछ सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। तो अगर आप मोटिवेशन के लिए और मोटिवेशनल स्टोरीज के लिए, मोटिवेशनल कोट्स के लिए कोई चैनल सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो ये चैनल आपके लिए बेस्ट होगा।
इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, उस पर जाकर क्लिक करिए और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। कल मैंने एक कहानी पोस्ट की है, कल्पतरु। ये कहानी एक ऐसे व्यक्ति की है जो कि जिंदा स्वर्ग में चला जाता है। वहाँ पर कल्पतरु के नीचे जाकर वो बैठ जाता है और वो फिर जो जो इच्छाएं वो करता है वो इच्छाएं उसकी पूरी होती चली जाती हैं। फिर उसके मन में कुछ ऐसी बुरी इच्छाएं भी जाग उठती हैं कि उसके सारी अच्छी इच्छाओं के बावजूद कुछ बुरी इच्छाएं उसके पूरे जीवन को समाप्त कर देती हैं। तो आपकी जो इच्छाएं हैं उसको किस प्रकार से आप कंट्रोल में रखें और किस प्रकार से आप आगे बढ़ें, यही इस कहानी में बताया गया है। एक बेहद शानदार कहानी है, ज़रूर सुनिएगा। लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया गया है। तो आज का सेशन यहीं पर समाप्त करते हैं। शीघ्र ही मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।